यार बहुत तेज प्यास लग लिए दो मने टुक में अभी पानी लेके आज चे वह एक बोटल पानी दे नो हम जब भी बाहर होते हैं और हमें प्यास लगती है तो हम ऐसे ही प्लास्टिक की बोटल में पानी खरीद लेते हैं और पी लेते हैं प्लास्टिक जो हमारे पानी के साथ करता है वो काफी गलत है तो चलिए डीटेल में समझते हैं अच्छली फैक्टरीज में जब पानी को इन बोटल में पैक किया जाता है तब से हमारे पास इन बोटल को आते-ाते काफी समय लग जाता है और पिर कंजूम करने तक इस पानी को प्लास्टिक में पढ़े-पढ़े 2-3 महीने तक लग सकते हैं और इतने लंबे टाइम तक जब एव पेल प्लास्टिक की बॉटल में पढ़ा रहता है तो इसे बहुती बड़ी प्रॉबलम स्टार्ट हो जाती है कुछ experiments में पाया गया है कि जब पानी को ज़ादा टाइम तक प्लास्टिक की बॉटल में रखते हैं, तो ये पानी acidic in nature हो जाता है, ये पता चलता है pH value से, तो पहले समझते हैं कि pH value होता क्या है, pH value या potential of hydrogen एक scale है, जिसको किसी भी चीज के nature को पता करने के लिए use किया जाता है कि वो चीज acidic है, basic या neutral, और experiments में पाया गया है कि normal drinking water का pH value 6.5 से 8.5 तक का हो सकता है, जो कि neutral या slightly alkaline होता है, पर जब 3 से 4 मंद्स प्लास्टिक में पढ़े पानी को ना पा गया, तो उसकी pH value around 4 थी, which is acidic in nature, और acidic पानी पीना हमारी health के लिए काफी खराब होता है, इस तरह की bottles से BPA, यानि Bisphenol A नाम का एक industrial chemical release होता है, और फिर जब हम इस water को consume करते हैं, तो यह हमारी body में present a hormone, estrogen के साथ मिल जाता है, जिससे हमारी body में बहुत सारी problems होना start हो जाती है, जैसे कि diabetes, obesity and even infertility, और बात सिर्फ यहीं पे खतम नहीं होती, क्योंकि कई बार हम इन plastic की bottles को अपनी गाडी में या बाकी जगाओं पे रखके भूल जाते हैं, फिर जब यह bottles दूफ के contact में आके गरम हो जाती हैं, तब इनसे एक toxin release होता है, जिसका नाम है dioxin, इस toxin की वजह से breast cancer जैसे serious diseases भी हो सकते हैं, और यह plastic की bottles, जिनने हम बिना सोचे समझे खरीद लेते हैं, क्या आप को पता है कि वो किस amount में nature में add हो रही हैं, वेल, reports के हिसाब से, हम 40 billion plastic bottles हर महीने, 1.3 billion plastic bottles हर दिन, 54.9 million plastic bottles हर घंटे, और 1 million यानि 10 lakh bottles हर मिनट खरीदते हैं, अब जरा सोचिए कि ये बिमारियां हम में कितनी तेजी से फैल रही होगी, हाँ तो market में और कोई option भी तो नहीं है That's true, market में almost सारी water bottles plastic में ही आती हैं, पर ऐसे में हम अपनी खुद की water bottle carry कर सकते हैं, इससे nature में plastic add तो नहीं होगा, बलकि हमारी health के लिए भी ये best option है पर ये bottle हर जगा पर carry करना convenience नहीं है अब ये हमारी choice है कि हमें cancer, diabetes और infertility जैसी बिमारियों को अपने अंदर डालना है या तर इस छोटी सी inconvenience को अपनी daily life का हिस्सा बनाना है